फिरोसा बाद पुलिस ने अपने काम से लोगों की दुआय हासिल की हैं। दरसल एक जोयलेस की दुकान से कुछ दिनों पहले पो ने चार लाख रुपे की आभुशन के चोरी हुई थी। चोरी की वारदायत के बाद कारोबारी अनिल कुमार बहुत परेशान थे। लेकिन पुलिस ने बहुत जल्दी ही उस पूरे मामले का भंडा फोर कर दिया। पुलिस ने जोयलेस को बरामद हुई जोयलरी भी वापस सौंब दी तो वही अपना चोरी हुआ सामान वापस मिलने के बाद पीडित का दिल बाग बाग हो गया है। इसके बाद पेड़े तदिर कुमार ने पुलिस अधिकारियों को दिल खोल कर दूआ दी है। नगत रुपए तो खेर नहीं थे पर उनले एक उंठी बेच दी थी बो भी मतलब पैसे आगे और भी पैसे जमा हो गए। सब कुछ संतुष्ट है मतलब पुलिस के लिए क्या कहना चाहेंगे। वही पुलिस के इस काम्याबी के पूरे शहर में चर्चा हो रही है। पंजाब केसरी के साथ खास बात चित करते हुए एसपी सिटी मुकेश चुंद्र मिश्र ने पूरे मामले की खुद से जानकारी दी है। नमस्कार मैं हूँ अरशाद अली और आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी है। आज फुरोजाबाद उत्तर पुलिस को एक बड़ी सबलता मिली है जिसमें 3,75,000 रुपे और सौने के कई आवसल बरामद हुए है। यह प्रकण थाना उत्तर से संबन दी थे जहां 3 अभ्यक्तों को गिरिफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। और इनसे थाना नार्खी में जौंधिरी गाउं में हुई चोरी का खुलासा हुआ है। फिरोसबाद उत्तर पुलिस के इस कारवाई से आम लोगों का सिस्टम पर भरोसा जगा है। उम्मीद है कि फिरोसबाद पुलिस आगे भी अपराधियों के खिलाफ इसी तरह से मुहीम चालू रखेगी। पंजाब केसरे टीवी के लिए फिरोसबाद से अरिशद अली की रिपोर्ट।